एक ट्रेलर आया है Srikanth नाम से, starring Rajkumar Rao in real life character of visually impaired person named Srikanth Bolla. इस ट्रेलर के बारे में कुछ भी बोलने से पहले मैंने Srikanth Bolla के बारे में पढ़ा and I was like stunned. खुद में इतनी बड़ी कमी होने के बावजूद Srikanth ने जो किया है वो आजकल के फालतू में रील्स बनाने वाले यंगस्टर्स को जरूर देखना चाहिए। सॉरी अगर मैंने किसी को हर्ट किया। आप मेहनत और डेडिकेशन से क्या नहीं कर सकते, क्या क्या हासिल कर सकते हो, इसका जीता जागता उदाहरण है Srikanth Bolla. And I am so much happy कि ऐसे टॉपिक पर आज Rajkumar Rao को लेकर फिल्म बनाई जा रही है। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। मैंने कुछ ही दिन पहले इंस्टा पर एक वीडियो देखा था जहां Rajkumar Rao अपने Srikanth रोल में है एंड उनके बाजू में ओरिजिनल Real Life Srikanth के साथ वो ऐसे बात कर रहे हैं जैसे खुद वो भी Srikanth ही हो, वो भी Real Life में। तो सबसे पहले तो hats off to Rajkumar Rao, इन्होंने इतने चैलेंजिंग रोल को चुना। एंड उसके बाद मैंने Srikanth Bolla के बारे में अगेन पढ़ा। मैं ज्यादा नहीं बताऊंगा, नहीं तो कहानी सामने आ जाएगी, बट बस इतना बता सकता हूं कि Visually Impaired होने के बाद भी he scored 98% in 12th। <laughs> He got admission in MIT। खुद की इंडस्ट्री खड़ी करके वहां खुद के जैसे एम्प्लॉयज भी रखे, 150 करोड़ का टर्नओवर भी किया, Forbes मैगजीन में 30 अंडर 30 में नाम भी कमाया। तो सोचो क्या हिम्मत, क्या लगन और क्या मेहनत की होगी Srikanth ने। एंड इस रोल को निभाने के लिए Rajkumar Rao ने। I really want to feel this movie in theatres. बाकी बात अगर ट्रेलर की करें तो भाई लास्ट में इमोशनल कर दिया। एंड सी, इस ट्रेलर की खास बात यह है कि कहीं पर भी आपको ये फील नहीं करवाता कि ये किसी ऐसे इंसान की कहानी बताने जा रहे हैं जो डिसेबल्ड है। No, it's not about disability, it's about different ability. जो नॉर्मल पीपल सब कुछ होने के बाद नहीं कर सक रहे हैं, वो एक ऐसा इंसान करके दिखा रहा है जो डिफरेंटली एबल है। एंड प्रेजेंटेशन भी देखो इस पूरे ट्रेलर का, 3 मिनट 17 सेकंड का लंबा ट्रेलर है भाई। And I didn't feel it कि ये इतना लंबा था। मुझे लगा अरे अभी तो शुरू हुआ है trailer. This is how a trailer cut should be. And इसके टैग लाइन में जो लिखा है ना, आ रहा है सबकी आंखें खोलने। भाई सच कह रहा हूं, खुल गई आंखें। एंड ये तो बस एक ट्रेलर था। एंड इस ट्रेलर से, Rajkumar Rao की एक्टिंग से ये तो पक्का प्रॉमिसिंग मूवी लग रही है भाई। बट दिक्कत ये है कि ये कोई मास मसाला जॉनरा वाली मूवी नहीं है, इसलिए no hype. But I hope कि वर्ड ऑफ माउथ से इसका हाइप बन जाए, क्योंकि यार Rajkumar Rao क्या ही एक्टिंग लेवल पर चले गए हैं इस मूवी के लिए। अपना एक अलग ही अंदाज यहाँ पर वो शोकेस करते नजर आ रहे हैं। And I am definitely sure कि इनके इस एक्टिंग को कोई डिनाई नहीं कर सकता। बाकी कास्ट भी काफी अच्छी है, Jyotika है, Sharad Kelkar है, पर यार क्योंकि कहानी Srikanth की है तो 99% इस फिल्म को राजकुमार को ही अपने कंधे पर उठाना पड़ेगा। And I am sure he will nailed it. Movie आ रही है 10 मई को थिएटर्स में। I am hyped for this movie और मैं ये मूवी एक Motivation एंड एक्टिंग परफॉर्मेंस के लिए जरूर देखना चाहूंगा। बाकी आप बताओ, आपने देखा है कि नहीं ट्रेलर?